Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों आज के वीडियो में 50 MCQ questions है। सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डेली बेसिस पे मैं आप सबको प्रैक्टिस करा रही हूँ। फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे जुड़ जाइए और मैं theory session step by step पूरा कर दी हूँ और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस करा दी हूँ। और BPSC TI 2 में जो 2023 में हुआ है 80 वीडियोज, 79-80 वीडियोज मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रैक्टिस कराया है। पूरा चैप्टर वाइज सभी वीडियोज को आप जरूर देखिए और डेली बेसिस पे मैं आपको करा रही हूँ जो सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पे सिर्फ आपके एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चंस ही का ही बात किया जाता है, यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं होता है दोस्तों। सभी कॉन्टेक्ट फ्री में है अभी तक, ठीक है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। दोस्तों 50 MCQ questions हैं, एक एक क्वेश्चन देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। क्वेश्चन है, कॉफ बोन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों जैसे कॉफ मसल्स गैस्ट्रोनिमियस के बोला जाता है, तो कॉफ बोन बोला जाता है फिबुला को, फिबुला हड्डी को। टिबिया फिबुला हड्डी कहाँ पाई जाती है? हमारे पैर में। नेक्स्ट है HC बक यानी हेनरी क्रोबक, हेनरी नहीं दोस्तों हैरी क्रोबक, ठीक है। हैरी क्रोबक जो है HC बक भारतीय दल को अपने नेतृत्व में पहली बार किस ओलंपिक में प्रतिभाग कराने ले गए थे? तो दोस्तों 1924 पेरिस फ्रांस में। अनआधिकारिक तौर पर दो बार भाग लिया भारत ने, 1920, 1924 एंड आधिकारिक तौर पर भाग लिया था 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में, जिसमें भारत ने हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। एंड दोस्तों HC बक जो है वो भारत में YMCA यानी यंग मैन क्रिश्चियन एसोसिएशन की स्थापना चेन्नई मद्रास में 1920 में किए, इसलिए भारत में शारीरिक शिक्षा के पितामह कहे जाते हैं हैरी क्रोबक। एंड दोस्तों YMCA की स्थापना इंग्लैंड में 1844 6 जून 1844 को जॉर्ज विलियम के द्वारा किया गया था और अमेरिका में 1883 में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में और भारत में 1920 चेन्नई मद्रास में। नेक्स्ट है, किस महापुरुष को भारत का पायोनियर ऑफ फिजिकल एजुकेशन कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, किस महापुरुष को भारत का पायोनियर ऑफ फिजिकल एजुकेशन कहा जाता है? तो वो है HC बक यानी हैरी क्रोबक। नेक्स्ट है दोस्तों, किस महापुरुष को एशियाई खेलों का पिता कहा जाता है, पितामह कहा जाता है? तो प्रोफेसर JD Sondhi को कहा जाता है।
नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग सेंटर स्थापित किया गया है? तो उस जगह का नाम है सिलारो। नेक्स्ट है, केरल में सबसे अधिक कौन सा खेल प्रचलित है? तो दोस्तों केरल में वॉलीबॉल सबसे अधिक प्रचलित है। नेक्स्ट दोस्तों, हेपेटिक धमनी का संबंध शरीर के किस अंग से है? तो दोस्तों हेपेटिक धमनी एंड हेपेटिक पोर्टल वेन ये यकृत यानी लीवर से रिलेटेड है। और हेपेटिक पोर्टल वेन जो होता है वो छोटी आंत से जुड़ी रहती है, जो पोषक तत्व छोटी आंत का विलाई जो है अवशोषित करती है, हेपेटिक पोर्टल वेन के रास्ते ही यकृत यानी लीवर में जाती है। नेक्स्ट दोस्तों, किस ओलंपिक में प्रथम स्थान पर आने वाले खिलाड़ियों को पूर्ण सोने के मेडल दिए गए? तो सबसे पहले मेडल दिए गए 1904 सेंट लुइस में, लेकिन पूर्ण सोने के यानी ठोस मेडल दिया गया 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। याद रखिएगा दोनों प्रकार के क्वेश्चंस, यानी क्वेश्चन पूछेगा प्रथम बार विजेताओं को गोल्ड दिए गए यानी मेडल दिए गए, तो 1904 सेंट लुइस में पदक दिया गया। और ओलंपिक में ठोस स्वर्ण पदक यानी कि पूर्ण सोने का मेडल दिया गया सबसे पहले 1912 स्टॉकहोम स्वीडन में। नेक्स्ट दोस्तों, गाजर में सबसे अधिक कौन सा विटामिन मिलता है? तो विटामिन ए सबसे ज्यादा पाया जाता है गाजर में। नेक्स्ट है, कुश्ती के खिलाड़ी को निम्न में से क्या बोला जाता है? तो दोस्तों कुश्ती के खिलाड़ी को गैपलर्स या पैल बोला जाता है। और बास्केटबॉल खिलाड़ी को केजर्स एंड बॉक्सिंग खिलाड़ी को पुगलिस्ट बोला जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से फिला यानी शतरंज में फिला किसे बोला जाता है? तो ऊंट को बोला जाता है। नेक्स्ट है, फुटबॉल विश्व कप कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट के अंतर्गत किस पद्धति से खेला जाता है? तो कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट चार प्रकार का होता है, knock cum knockout, league knock cum league, league cum league, league cum knockout. तो जो फुटबॉल विश्व कप टूर्नामेंट होता है वह किस पद्धति से खेला जाता है कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट के? तो दोस्तों वह खेला जाता है लीग कम नॉकआउट। याद रखिएगा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपकी बीपीएससी TI 2 में पूछा हुआ था कि नॉकआउट आधार पर खेला जाने वाला फुटबॉल टूर्नामेंट क्या है, तो संतोष ट्रॉफी राइट था। और यहाँ पे विश्व कप फुटबॉल टूर्नामेंट की बात कर रहा है तो लीग कम नॉकआउट से खेला जाता है।
नेक्स्ट है, सुदरीमन कप का संबंध किस खेल से है? तो सुदरीमन कप बैडमिंटन से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, बाएं हाथ के गेंदबाज दाएं हाथ के बल्लेबाज को ऑफ स्पिन का एक्शन कर लेग स्पिन गेंद डाले तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहा जाता है चाइना मैन। नेक्स्ट है, आज भारत में राष्ट्रीय कोचिंग स्कीम को नियंत्रित कौन करता है? तो यह भारतीय खेल प्राधिकरण यानी साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया करता है, जिसकी स्थापना 25 जनवरी 1984 को हुआ। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति के शरीर का आसन यानी पोस्चर निम्न में से किससे सबसे अधिक प्रभावित होता है? तो दोस्तों यह गति संबंधित क्रियाओं में, आदतों में से पोस्चर जो है, जिस तरफ ज्यादा आप गति करेंगे, एक्टिविटी करेंगे, उधर का पोस्चर उसी तरफ रुख कर लेता है, इसलिए सभी प्रकार की योगासन करना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों, एक बच्चे के वृद्धि और विकास में सबसे मुख्य बाधा कौन सी आती है? दोस्तों यदि बच्चे को अच्छा पोषण संतुलित आहार नहीं मिलेगा तो वो कुपोषण के शिकार हो जाते हैं और वृद्धि विकास रुक जाता है, तो यहाँ पे कुपोषण राइट होगा। नेक्स्ट है, 1896 के प्रथम आधुनिक ओलंपिक में कितने खेल शामिल किए गए थे? तो दोस्तों जैसा कि आपके यशन सिंह के बुक में दिया गया है कि जो 1896 ओलंपिक, जो आधुनिक ओलंपिक का प्रथम ओलंपिक था, उसमें 14 देशों ने भाग लिया था और कुल 12 खेल शामिल किया गया था। तो यहाँ पे 12 खेल शामिल किया गया था, लेकिन यहाँ पे 9 दिया है। इसका सही आंसर आप सभी लोग ढूंढ के बताइएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ओलंपिक में पहली बार ओलंपिक का झंडा फहराया गया तथा पहली बार ही शपथ लिया गया? तो दोस्तों ओलंपिक का झंडा का जो निर्माण है 1913 में बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने किया था। तो ओलंपिक झंडा और शपथ दोनों चीजें 1920 एंटवर्प ओलंपिक बेल्जियम से ही शुरू हुआ था, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, स्पार्टा के लोगों को किस क्षेत्र में विशिष्ट समझा जाता था? तो आपको पता है कि स्पार्टा के लोग जो है, जो अपंग और कमजोर बच्चे पैदा होते थे उसको टाइगर्स पर्वत से फेंकवा दिया जाता था। तो यानी कि वो सैनिक कौशलों में ज्यादा विशिष्ट समझे जाते थे।
नेक्स्ट है, यूनान की सभ्यता में कौन सा मनोरंजन कार्य प्रचलित था जिसका प्रयोग वहां के लोग प्राचीन काल में किया करते थे? तो वहां पे नृत्य जो है प्रचलित था। नेक्स्ट है, स्कूलों में शारीरिक शिक्षक की नियुक्ति के लिए अर्हता कौन निर्धारित करता है? तो दोस्तों ये सभी काम होता है NCTE का, यानी कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा कमीशन, यानी कि NCT national council of teacher education, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा शिक्षक, ठीक है। तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद जो होता है, national council of teacher education जो है, ये सभी क्रियाएं कराता है। दोस्तों इसका फुल फॉर्म कई बार पूछ लिया जाता है, इस बार पूछा भी था, तो आप ध्यान दीजिएगा इन सभी पर। जैसे कि NCTE की स्थापना 17 अगस्त 1995 को हुआ था और NCTE जो होता है वह राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी national council of teacher education, जो भारत के शिक्षा प्रणालियों के मानक व उनके कार्यों को नियंत्रित करता है। नेक्स्ट है, स्पार्टा के लोगों का कौन सा चरित्र योग्य नहीं था? तो वह चीखना चिल्लाना उन लोगों का एक यह योग्य नहीं था। नेक्स्ट है, किस देवता के समक्ष निमियन खेल आयोजित किए जाते थे? तो दोस्तों पहले जो है जो निमियन खेल है, यानी कि उत्तर एथेंस का पूर्व एथेंस काल में अखिल यौवन यानी पैन हेलेनिक खेल समारोह होता था, जिसमें चार खेल होता था, Olympic, Pythian, Isthmian, Nemean. Olympic खेल जो है वह जीयस देवता के सम्मान में, जीयस यानी आकाश देवता के सम्मान में होता था। पिथियन खेल अपोलो यानी सूर्य देवता के श्रद्धांजलि के लिए, और इस्थमियन खेल समुद्र देवता यानी पोसिडियन के सम्मान के, निमियन खेल जीयस देवता के सम्मान में। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जीयस देवता। और दोस्तों कहाँ पे होता था? ओलंपिक खेल ओलंपस पर्वत के मैदान पर, पिथियन खेल डेल्फी पर्वत के मैदान पर, इस्थमियन खेल कोरिंथ नामक स्थान पर और निमियन खेल आर्गेलिज नामक स्थान पर होता था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक शिशु या बच्चे में शारीरिक विकृति का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों कुपोषण है, उसको सही से संतुलित आहार न मिलना।
नेक्स्ट है अग्रकुब्जता यानी लॉर्डोसिस निम्न में से किससे संबंधित है? दोस्तों हमारा कमर वाला भाग जो है वो कर्व हो जाता है, गड्ढा हो जाता है और बाहर पेट निकल जाता है, उसे अग्रकुब्जता यानी लॉर्डोसिस कहा जाता है। लॉर्डोसिस को hollow back, sway back, back posture defect, saddle back यानी आगे की तरफ कुबड़ा आदि जाना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा गर्दन तथा निचला कमर। ठीक है। नेक्स्ट है अग्रकुब्जता यानी लॉर्डोसिस अधिकृत किसमें पाया जाता है? दोस्तों यह सभी उम्र के लोगों में ज्यादातर पाया जाता है। नेक्स्ट है अगर लॉर्डोसिस लंबर भाग पर होता है यानी कि जो कमर वाला भाग कटी कशेरुका, तो मरीज कैसा देखने में लगता है? तो दोस्तों इसका अभी जस्ट बताई हूँ कि लॉर्डोसिस को hollow back, sway back, back posture defect, saddle back आदि नामों से जाना जाता है। तो यह एक स्वे बैक जैसा दिखता है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेरुदंड की पार्श्वकुब्जता, पार्श्वकुब्जता यानी कि स्कोलियोसिस, स्कोलियोसिस जो होता है वो मेरुदंड की पार्श्वकुब्जता यानी लेटरल डिविएशन ऑफ स्पाइन यानी मेरुदंड यानी स्पाइन का एक ओर झुक जाना, यानी शोल्डर एक तरफ और हिप दूसरी तरफ CIS की आकृति बना लेता है। तो यह विकृति जो है स्कोलियोसिस सबसे अधिक किसमें, किस खेल में देखने को मिलता है? तो दोस्तों यह तीरंदाजी और निशानेबाजी में ज्यादातर देखने को मिलता है। इसको ठीक करने का जो करेक्टिव एक्सरसाइज है जैसे वाल बार, शरीर को विपरीत दिशा में झुकाना यानी side bending exercise and breast stroke का अभ्यास, तैराकी जो है बेस्ट एक्सरसाइज होता है मेरुदंड यानी स्कोलियोसिस, मेरुदंड की पार्श्व कुब्जता यानी कि स्कोलियोसिस को ठीक करने का। नेक्स्ट है साइनोथ्रोसिस प्रकार के जोड़ निम्न में से किसमें पाया जाता है? तो दोस्तों मैंने आपको एक ट्रिक बताया था DAS। D से होता है डायथ्रोसिस जो चल संधि को बोला जाता है, ए से एम्फियार्थ्रोसिस जिसे अर्धचल संधि को बोला जाता है, एस से साइनोथ्रोसिस यानी कि अचल संधि को बोला जाता है। तो अचल संधि हमारे खोपड़ी के जोड़ या जिसे सूचर कहा जाता है, दांतों के जोड़ जिसे गोम्फोसिस या सिंडेमोसिस कहा जाता है, और हमारे जो एंटीरियर टिबिया फिबुला ज्वाइंट होता है ये अचल संधि के अंतर्गत आता है। तो साइनोथ्रोसिस प्रकार के जोड़ निम्न में से किसमें पाया जाता है, इसमें आपको देखना है, तो इसमें आपका खोपड़ी में पाया जाएगा, खोपड़ी में पाया जाएगा।
यानी कि दोस्तों जैसे कि जो आपका अचल संधि है उसको fixed joint, fibre joint, synarthrosis joint, immovable joint आदि नामों से जाना जाता है। जो अर्धचल संधि है वो semi movable joint, cartilaginous joint, amphiarthrosis joint आदि नामों से जाना जाता है, जिसमें बहुत कम गति होता है। जैसे कि हमारी इंटरवर्टिब्रल ज्वाइंट यानी रीढ़ की हड्डी का जोड़, प्यूबिक सिम्फिसिस यानी टेल बोन के पास का जोड़ जो कूल्हे का सबसे निचला हिस्सा होता है, एंड पसलियों का जोड़, ये अर्धचल संधि में आता है। एंड तीसरा होता है चल संधि, जिसको freely movable joint, synovial joint and diarthrosis joint आदि नामों से जाना जाता है। ये 6 प्रकार का होता है। पहला होता है फिसलने वाला जोड़ यानी ग्लाइडिंग ज्वाइंट, जो एक हड्डी दूसरी हड्डी पर फिसलता है, जैसे कार्पस और टार्सस जोड़। दूसरा होता है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट, जो एक हड्डी का गोल सिरा दूसरी हड्डी के कप के आकार में फंसा रहता है, जिसमें सभी दिशाओं में गति होती है, जैसे shoulder joint and hip joint. तीसरा होता है हिंज ज्वाइंट, जो कब्जा संधि या कोर संधि कहते हैं, जिसमें एक तल में गति होता है एक ही दिशा में, जैसे दरवाजा एक तरफ खुलता है, जैसे हमारा नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़ हिंज संधि में आता है। चौथा होता है चल संधि में कॉन्डिलॉइड ज्वाइंट, जिसे स्थूलक संधि भी कहते हैं, जिसमें दो तलों में गति होता है, जैसे हमारा रिस्ट ज्वाइंट यानी कलाई का जोड़। पांचवा होता है चल संधि में पिवट ज्वाइंट, जिसे धुराग्र संधि कहते हैं। इसमें सिर्फ रोटेशन मोमेंट होता है, ये जैसे एक हड्डी का सिरा दूसरी हड्डी के नुकीले सिरे पर घूमता है, जैसे हमारे सिर की गति यानी गर्दन का जोड़ एंड रेडियस अल्ना के ऊपर जोड़ता है, घूमता है, जैसे प्रोनेशन सुपाइनेशन पोजीशन रोटेशन होता है तो रेडियस अल्ना ज्वाइंट भी होगा। छठा होता है चल संधि में सैडल ज्वाइंट, जिसे पृष्ठ संधि भी बोलते हैं। सैडल ज्वाइंट जो परस्पर आदान प्रदान करने वाली संधि होती है, जो कि किसी भी दिशा व तल में गति करती है, जैसे कि ट्रेपेजियम तथा प्रथम मेटाकार्पल अस्थि की संधि, जिसमें अंगूठा प्रत्येक उंगली के सामने जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों गोम्फोसिस यानी दांतों का जोड़, सिंडेमोसिस यानी चल संधि के पास अचल संधि नामक जोड़ निम्न में से क्या कहलाते हैं? तो दोस्तों यह अचल संधि कहलाता है। अचल संधि अभी जस्ट मैं बताई हूं। अचल संधि को fibrous joint, immovable joint, synarthrosis joint, fix joint आदि नामों से जाना जाता है। कील संधि, तंतु संधि आदि नामों से जाना जाता है। ये खोपड़ी के जोड़ जिसे सूचर कहा जाता है, एंड सिंडेमोसिस जो एंटीरियर टिबिया फिबुला ज्वाइंट होता है, एंड गोम्फोसिस जिसे गोम्फोसिस या पेग एंड सॉकेट ज्वाइंट दांतों को जोड़ को कहा जाता है। ये सभी अचल संधि का एग्जाम्पल है।
नेक्स्ट है एकिलिस टेंडन किस मांसपेशी के सिरे पर स्थित होती है दोस्तों? तो ये होती है आपका गैस्ट्रोनीमियस मसल्स पर, जो हमारे एड़ी से लेकर गैस्ट्रोनीमियस मसल्स तक जुड़ी रहती है। सबसे लंबी और बड़ी टेंडन होती है एकिलिस टेंडन। नेक्स्ट है ताकत सभी गतियों का आधार होता है, जिसमें निम्नलिखित में से कौन सहायक होता है? ताकत स्ट्रेंथ की बात कर रहा है तो हमेशा मांसपेशी होगा, ठीक है। तो कौन सहायक होता है? मांसपेशियां। नेक्स्ट है निम्न में से मोटापे की समस्या सबसे अधिक कहाँ है दोस्तों? तो अमेरिका में सबसे ज्यादा मोटापे की समस्या है। नेक्स्ट दोस्तों बीएमआई कितने से अधिक होने पर मोटापा यानी ओबेसिटी कहलाता है? बीएमआई जो हमारे वसा यानी ओबेसिटी यानी मोटापा को मेजर करता है, यानी कि आपका जो वेट है लंबाई के हिसाब से ठीक है या नहीं, यानी कि बीएमआई ज्ञात करने का सूत्र होता है weight in kg upon height in metre square, weight in kg upon height in metre square. तो जिसमें जैसे कि WHO के बीएमआई को क्लासिफिकेशन किया हुआ है कि जो 16-18 के बीच रहेगा तो आप अंडरवेट कहलाएंगे, यानी कि आपका वेट कम है, आपको digestion, weakness, stress, anxiety, muscles breakdown etcetera problem हो सकता है। जब आपका बीएमआई जो है 19 से 22.9 या 23 के बीच में रहे तो आपका नॉर्मल यानी कि ऑल गुड होगा, यानी कि आप ठीक हैं। और जब 23 से आगे यानी 24 से आगे चला जाएगा, 24-25 सीधे, तो आप धीरे धीरे ओबेसिटी ओवरवेट के में आने लगेंगे। और जब आपका 30 से अधिक हो जाएगा तो आप ओबेसिटी यानी मोटापे का शिकार हो जाएंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग 30%, ठीक है। एंड सबसे बेस्ट बीएमआई होता है 22 और डेली एक्सरसाइज और डेली रूटीन से इस प्रॉब्लम को कंट्रोल किया जा सकता है। नेक्स्ट है किस ओलंपिक में पहली बार भारत का तिरंगा लहराया गया दोस्तों? तो 1948 लंदन ओलंपिक में सबसे पहले भारत का तिरंगा लहराया गया। एंड नेक्स्ट है पहली बार और आज तक के ओलंपिक में अंतिम बार भारतीय बास्केटबॉल टीम ने किस ओलंपिक में भाग लिया? तो 1980 मास्को ओलंपिक में। नेक्स्ट है किस भारतीय खिलाड़ी के नाम से जर्मनी में सड़क बनाई गई है दोस्तों? तो हॉकी खिलाड़ी रूप सिंह ध्यानचंद के भाई के नाम पर जर्मनी में सड़क बनाई गई है।
नेक्स्ट है, निम्न में से किस भारतीय खिलाड़ी के नाम से 2012 के लंदन ओलंपिक में ट्यूब स्टेशन लंदन में नहीं बनाया गया है? तो दोस्तों नहीं बनाया गया है तो बनाया ये केरी जाधव के नाम से नहीं बनाया गया है। और किसके नाम पर लंदन ओलंपिक 2012 में ट्यूब स्टेशन लंदन में बनाया गया है? तो मेजर ध्यानचंद, लेजली क्लॉडियस, रूप सिंह, ये तीनों हॉकी खिलाड़ियों के नाम पर 2012 के लंदन ओलंपिक में ट्यूब स्टेशन लंदन में बनाया गया है। नेक्स्ट है, किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी ने सबसे अधिक बार भारतीय हॉकी टीम के सदस्य के रूप में ओलंपिक में प्रतिभाग किया है? तो उनका नाम है लोजली क्लॉडियस। नेक्स्ट है, पाकिस्तान ने पहली बार किस ओलंपिक में प्रतिभाग किया? तो 1956 मेलबोर्न ओलंपिक में सबसे पहले पाकिस्तान ने प्रतिभाग किया। नेक्स्ट है, भारतीय फुटबॉल टीम किस ओलंपिक में प्रथम 4 में स्थान बनाया? तो दोस्तों सबसे पहले बात आप ये जानिए कि जो फुटबॉल जो है, भारत ने फुटबॉल में ओलंपिक में सबसे पहले 1948 लंदन में भाग लिया, जिसके टीम के कप्तान टॉम बेंगल थे और भारत की तरफ से एकमात्र गोल सारंगपानी रमन ने किया था। फिर दूसरी बार भारत ने प्रतिभाग किया फुटबॉल में 1952 हेलसिंकी फिनलैंड में, जिसके कप्तान शैलेश मुन्ना थे और भारत की टीम युगोस्लाविया से हार गई थी। और तीसरी बार भाग लिया भारतीय फुटबॉल टीम ने ओलंपिक में 1956 मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में, जिसमें भारत चौथा स्थान प्राप्त किया। और चौथी बार भाग लिया 1960 रोम इटली में, जिसके कप्तान भारतीय टीम के पीके बनर्जी थे और भारतीय फुटबॉल टीम क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। और इस ओलंपिक के बाद भारतीय फुटबॉल आज तक ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई है। तो क्वेश्चन यहाँ पे था, भारतीय फुटबॉल टीम किस ओलंपिक में प्रथम चार में स्थान पाया था? तो वह था 1956 मेलबोर्न ओलंपिक। ठीक है, अगर पूछे भारतीय फुटबॉल टीम प्रथम बार कब भाग लिया था, तो 1948 लंदन में। नेक्स्ट है, अभी तक किस महाद्वीप में ओलंपिक आयोजित नहीं हुआ है? तो सभी महाद्वीप में हो गया है, बट अफ्रीका महाद्वीप में कोई ओलंपिक अभी तक आयोजन नहीं हुआ है।
एंड नेक्स्ट है, एशिया को आईओसी द्वारा यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा पहली बार कब ओलंपिक आवंटित किया गया? तो 1944, सॉरी दोस्तों 1940 में। दोस्तों यहाँ पे गलत लग रहा है, एशिया को आईओसी द्वारा पहली बार कब ओलंपिक आवंटित किया गया? तो एक कंफ्यूजन है दोस्तों, क्योंकि 1964 टोक्यो जापान में हुआ था ओलंपिक, तो मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर ख राइट होगा, 1964 टोक्यो जापान। नेक्स्ट है, प्रयास एवं त्रुटि ट्रायल एंड एरर थ्योरी दिया था थॉर्नडाइक ने, तो इस सिद्धांत को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो इस सिद्धांत को स्वयं सीखने का सिद्धांत यानी कि स्वयं सीखने का सिद्धांत या प्रिंसिपल ऑफ सेल्फ लर्निंग के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, मेजर ध्यानचंद और रूप सिंह के भाई का नाम बताइए जो हॉकी के एक अच्छे खिलाड़ी रहे हैं। तो दोस्तों मेजर ध्यानचंद के भाई रूप सिंह हैं, उन और एक और भाई थे, उनका नाम आपको बताना है, वो भी हॉकी के अच्छे खिलाड़ी थे, उनका नाम है उदय सिंह। नेक्स्ट है, जब भारत ने अमेरिका की धरती पर लॉस एंजल्स 1932 में अमेरिका की ओलंपिक हॉकी टीम 24-1 के विशाल स्कोर से पराजित किया था, उस भारतीय टीम के कप्तान कौन थे? तो उस भारतीय टीम के कप्तान थे लाल शाह बुखारी। जैसा कि आप जानते हैं 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में भारतीय हॉकी टीम ने सबसे पहले भाग लिया, उसके बाद लगातार स्वर्ण पदक जीता 1980 मास्को रूस तक, और अभी तक में भारत ओलंपिक में 12 पदक जीता हुआ है, 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक। 1 रजत 1960 में और 3 कांस्य पदक 1968 व 1972 व 2020 टोक्यो में जीता, उसके अलावा सभी में स्वर्ण पदक जीता है। और 1928 में एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में पहली बार कप्तान बने जयपाल सिंह। नेक्स्ट है, 1900 पेरिस ओलंपिक में नॉर्मन प्रिचार्ड ने किसके झंडे तले प्रतिभाग किया था? तो दोस्तों ब्रिटिश इंडिया के झंडे तले।
एंग्लो इंडियन के झंडे तले इन्होंने भाग लिया था, इसीलिए कहा जाता है कि भारत ने सबसे पहले ओलंपिक में कब भाग लिया तो 1900 में। आधिकारिक रूप से भाग लिया 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड में। और महिलाओं ने ओलंपिक में कब प्रतिभाग किया तो 1900 पेरिस फ्रांस में। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कालक्रमिक के आधार पर बढ़ते हुए क्रम में कौन सही है? तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु। यानी सुकरात के शिष्य प्लेटो, प्लेटो के शिष्य अरस्तु, तीनों अपने समय के महान दार्शनिक हैं, यूनान के तीनों थे। ठीक है। एंड नेक्स्ट है, अगर पैर के पंजे को बाहर की तरफ मोड़ा जाए तो यह किस प्रकार की गति कहलाएगी? तो दोस्तों अगर अंदर की तरफ मोड़ा जाता है तो इनवर्जन, और बाहर की तरफ मोड़ा जाएगा तो एवर्जन कहलाएगा। ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। 50 MCQ questions का प्रैक्टिस आपने किया। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जिस भी क्वेश्चन में डाउट है या गलत आपको लग रहा है तो कमेंट में जरूर बताइए, उसका समाधान किया जाएगा। तो दोस्तों डेली बेसिस पे इसी तरह प्रैक्टिस करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।